Paneer tikka तो भाई मेरा बहुत फेवरेट है और उस पर भी हरियाली पनीर टिक्का हो तो भाई बात ही क्या है। तो चलिए आज बनाएँगे हरियाली पनीर टिक्का। थोड़े से कम मसाले पड़ते हैं इसमें, लेकिन स्वाद का तो मैं आपको क्या ही बताऊँ। फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए बिल्कुल मुँह में घुल जाने वाले सॉफ्ट हरियाली पनीर टिक्का बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे लगभग एक बंच के करीब हरी धनिया ले ली है। सबसे पहले इसे अच्छी तरह से धो लीजिएगा। उसके बाद आठ से दस इसमें लहसुन की कलियाँ डाल दीजिएगा। एक इंच अदरक का टुकड़ा डाल दीजिएगा, दो हरी मिर्ची डाल दीजिएगा। मिर्ची ना आप तीखेपन के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। और इसके बाद इसे बिल्कुल मिक्सी में पीस लीजिएगा। उसके बाद इसमें डाल देंगे हम दही। तो बिल्कुल फिटा हुआ गाढ़ा दही मैं यहाँ एक चम्मच भर के डाल रही हूँ। और यहाँ पे मैं आधा चम्मच नमक डाल रही हूँ। 250 ग्राम्स यानी कि एक पाव के करीब मैंने यहाँ पनीर लिया है, तो उसी हिसाब से मैं सारे मसाले आपको बताऊंगी। आधा चम्मच मैं यहाँ पे भुने हुए ज़ीरे का पाउडर डाल रही हूँ, बिल्कुल फ्रेश भुना हुआ है, तवे पे मैंने बिल्कुल इसे भून लिया था। आधा चम्मच ही मैं इसमें गरम मसाले का पाउडर डाल रही हूँ और आधा चम्मच ही मैं यहाँ पे धनिया पाउडर डाल रही हूँ। और इस पनीर टिक्का में ना कसूरी मेथी का बहुत लाजवाब टेस्ट होता है, तो एक चम्मच के करीब कसूरी मेथी हल्का सा मैंने तवे पे गर्म कर लिया है, बिल्कुल हाथ से क्रश करके इसे हम डाल देंगे। एक चम्मच के करीब इसमें हम ऑयल डालेंगे, बिल्कुल अच्छी तरह से मिला लेंगे ताकि सारी चीज़ें आपस में अच्छे से मिल जाएं। कोशिश करिएगा कि ये जो मसाला है ज़्यादा पतला आप ना बनाएं, वरना ना पनीर में ये लगेगा नहीं। तो मैंने यहाँ पनीर ले लिया है, मोटे टुकड़ों में मैंने इसे काट लिया है। उसके बाद इन मसालों में हम पनीर को डाल देंगे और बिल्कुल हल्के हाथों से हम सारा मसाला पनीर में लगा देंगे। पनीर बहुत सॉफ्ट होता है तो बिल्कुल आप ध्यान से लगाइएगा, वरना पनीर टूट सकते हैं। और मोटे पीसेस में मैंने इसलिए इसे काटा है क्योंकि इसे हमें सीख में लगाना है। अगर पतले पीसेस में काटेंगे ना तो पनीर टूट टूट के नीचे गिर जाएंगे। और अब इसे कम से कम एक घंटे के लिए तो आप मैरिनेट ज़रूर करिएगा ताकि पनीर में ना मसालों का बहुत अच्छा टेस्ट आ जाए। इसके बाद ना सीख ले लेना है हमें। तो मेरे पास देखिए ये स्टील वाली सीख है, अगर आपके पास लकड़ी वाली है तो आप उसे थोड़ी देर के लिए पानी में भिगो के ज़रूर रख दीजिएगा। इसके बाद मैंने यहाँ प्याज थोड़े मोटे टुकड़ों में काट लिया है और टमाटर के बीज निकाल के उसको भी मैंने मोटे टुकड़ों में चकोर काट लिया है। और आप इसमें ना थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा चाट मसाला भी डाल सकते हैं आप, और अच्छी तरह से मिला लीजिएगा इस पर। और इसके बाद बारी आ जाएगी इसे सीख पे लगाने की। तो बिल्कुल आप अपने पसंद से लगा लीजिए कि आप पहले क्या लगाना चाहते हैं। मैंने पहले प्याज, टमाटर, उसके बाद ये पनीर लगा लिया है और सेम प्रोसेस को हम दोहराते रहेंगे। और देखिए इसे करने में ना मुझे बहुत अच्छा लगता है और देखिए कितने प्यारे लग रहे हैं ये। और जैसे जैसे होते जाएंगे ना तो आप इसे एक प्लेट में रखते जाइएगा और सारे पनीर को आप इसी तरह से लगा लीजिएगा।
चलिए, अब इसे हमें सेकना है तो इसे हम तवे पे सेकने वाले हैं ताकि सभी लोग इसे आसानी से घर में बना सकें। लेकिन फ्रेंड्स, ये मत सोचिएगा कि ये तंदूर में या अवन में नहीं सिका है तो इसके टेस्ट में कोई कॉम्प्रोमाइज़ हो जाएगा। बिल्कुल भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होता है। तो तवे में थोड़ा सा ऑयल लगा लीजिएगा, आँच को मीडियम रखिएगा और उसके बाद सीख रख दीजिएगा और ऊपर से हल्का सा तेल छिड़क दीजिएगा। लगभग दो से तीन मिनट एक तरफ इसे सेकेंगे, उसके बाद इसे पलटाते हुए हम चारों तरफ से सेक लेंगे क्योंकि पनीर हमने चौकोर काटा है तो इसके चार भाग हैं। आप चाहें ना तो थोड़ा सा ऊपर से बटर भी लगा सकते हैं, बटर से और भी अच्छा टेस्ट आ जाएगा। तो चारों तरफ से अच्छी तरह से हिलाते हुए सेक लीजिएगा, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। उसके बाद आप सीधे इसे आँच में देखिए इस तरह से सेक लीजिएगा, उससे क्या होगा ना, बिल्कुल तंदूरी टेस्ट आ जाएगा इसमें और बन मार्क भी आ जाएंगे जो कि देखने में बहुत अच्छे लगते हैं। और देखिए बहुत अच्छा कलर आ रहा है हमारे पनीर में। और जब आप इस इस तरह से सेक रहे हो ना तो हाथ को आप बिल्कुल बचा के सेकिएगा। और लीजिए बिल्कुल तैयार हो गया है और मैंने एक लच्छा सलाद यहाँ पे बना के पहले से रखा हुआ था। और बस बिल्कुल गर्मा गर्म पनीर टिक्के को आप सर्व करिए। आपको, आपके घर वालों को, आपके मेहमानों को ये इतना पसंद आने वाला है ना। चलिए फ्रेंड्स, मेरे कहने पे आप इसे एक बार तो घर में ज़रूर बनाइएगा और मुझे कमेंट बॉक्स में बिल्कुल भी बताना मत भूलिएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। चलिए आप इसे एंजॉय करिए अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ। मैं मिलूंगी आपको अपनी अगली डिश के साथ, तब तक के लिए आप अपना बहुत ख्याल रखिएगा।